दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको एक premium multi-tool website बनाना सिखाने वाला हूँ पूरा detail में अगले 10 मिनट के अंदर आप एक premium multi-tool website बनाना सीख जाएंगे साथ ही मैं उस website के उपर premium template कैसे download करके install करना है वो भी detail में बताने वाला हूँ वीडियो को पूरा complete देखेगा अगर आप भी अपनी एक tool website बना के उसको Google के उपर rank करवा के महीने के लाखरूपे earn करना चाहते हो तो वीडियो को skip करने की गलती मत करिएगा अगर आप इस चैनल पे पहली बार विजिट किये हो चैनल को subscribe करके bell icon प्रेस कर दीजिएगा साथ ही अगर आप हमारे वीडियो पहले से watch करते हो तो वीडियो को और भी logo तो share करिये ताकि उनको भी इन creative ideas के बारे में detail में जानकारी हो पाए तो दोस्तों आपको इस वीडियो के description में इस website का link बिलेगा जिस website के उपर आपको second tool मिल जाएंगे free of cost tool means इनकी tool की script आपको यहाँ पर मिल जाएगी जिनसे आप easily tool बना सकते हो सारी script आपको HTML के अंदर available मिल जाएगी यहाँ पर दीजिए free tool script के अंदर almost 60-70 से जादा ही यहाँ पर tool script आपको दीखने को मिलेगी इसके अलबा और भी digital product आपको यहाँ पर दीखने को मिल जाएंगे जिने की आप use करके अच्छी खासी earning कर सकते हो अब देखिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप अपनी एक website बनाओगे उसके उपर premium theme को लगाओगे पूरा total google से download करके लगाना सिखाऊँगा उसके बाद यह भी बताऊँगा कि कैसे आप chat gpt से उनने script को तयार कर सकते हो सो इन सब की सुरुवात करते हैं पहले एक website को बना के कैसे website को step by step create किया जाता है सो आप देख सकते हैं यह google के उपर हमने चर्च किया है blogger सो यहाँ पर अगर अपन क्लिक करें blogger के अंदर यह link आएगी सबसे पहले आपको इस पर click करना है जब आप इस पर click करोगे तो यहाँ पर एक create your blog and sign in दो option आपको यहाँ पर दीखने को मिलेंगे सो आप किसी पर भी click करेंगे तो आपके सामने आपके gmail account आ जाएंगे आपको उनमें से किसी भी एक gmail account पर click कर लेना है जब आप अपने gmail account पर click कर लेंगे तो आपको अपने blog के लिए एक name पूछा जाएगा जो कि आप यहाँ पर अपने screen पर देख सकते हो यहाँ पर आपको अपने blog के लिए एक name डालना है तो मैं अपने blog के लिए यहाँ पर multi-tool website name डाल देता हूँ right क्योंकि हम यहाँ पर multi-tools बनाने वाले हैं तो यह name जो हैं मैं यहाँ पर डाल देता हूँ right और उसके बाद कर देंगे आपन save अब हमें अपने blog के लिए यहाँ पर URL डालना है so URL अपन बना लेते हैं multi-tool website और अगर यह domain आपको नहीं मिलता है तब पीछे कोई random number आप add कर दीजेगा and उसके बाद save कर दीजेगा तो आपका जो है blog बनके ready हो जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं और अब आपको क्या-क्या चीजे follow कर दीए उनको आप बहुत डीटेल में देखें यहाँ पर आपको आना है pages की उपर and यहाँ पर 5 pages compulsory बना लेना है about us, term and condition, disclaimer, contact us, privacy policy and उसके बाद यहाँ पर देखे settings के अंदर आके आपको जो एक कुछ settings सही कर देना है description डाल देना है आपको अपनी website का blog language जो UK की select है उसको normal English select करके save कर देना है meta tag को आपको यहाँ पर enable कर देना है नीचे दीखे आपको option मिलेगा यहाँ पर दीखे meta tag का जहाँ पर आप दीखे enable charts description and यहाँ पर दीखे crawler and indexing का option आपको मिलेगा जहाँ पर आप custom robot text को enable कर दीजिएगा custom robot header tag को भी आपको यहाँ पर enable कर देना है और अपनी website को google charts console में आपको add कर देना है इतना करने के बाद अब हम यहाँ पर theme को डालने वाले हैं तो आप theme segment पर आएंगे सबसे पहले मैं आपको theme को download करना सिखाता हूँ तो आपको google के उपर आना है and charge करना है free blogger template जब आप google के उपर free blogger template charge करेंगे multiple website आएगी कोई भी पहले नंबर वाली website open कर लीजिएगा देखे यहाँ पर अलग-अलग template आपकी आपके सामने आ चुकी है अब आपको जो भी template चाहिए उसमें से आपको select कर लेनी है like मैं यहाँ पर कोई template आपको select करके बताता हूँ अच्छे से दीखने के बाद so यहाँ पर आप देख सकते हैं मुझे यह template काफ़े decent लग रही है इसको लेते हैं majestic so majestic blogger template यह template है यहाँ पर रीगे download का icon है यह premium template है जिसे आप खरीद भी सकते हैं so मैं इसको free में download यहाँ पर कर लेता हूँ download पर click करेंगे तो यह यहाँ पर दीखे download हो जाएगी majestic free version zip so इसको अब कैसे install करना है इसको ध्यान से लीगे अब दीखे हमारी file download हो चुकी है अब यह zip file में तो इसको यहाँ पर extract करना होगा तो मैं यहाँ पर extract file कर देता हूँ so यहाँ पर आप देखे इस file को मैंने कर दिया extract अब open करेंगे तो यह जो XML document है यही हमारी theme है तो हमने download कर लिया है अब इस page को अपन हटा सकते हैं और अब आएंगे blogger के अंदर इस theme के page पे जहाँ पर हमने last time जोड़ा था तो यहाँ पर देखे customize के right hand side में यह icon है इस पर click करेंगे restore के उपर click करेंगे and upload के उपर click करेंगे और उसके बाद आप देखे यहाँ पर यहाँ से आप वो theme जो आपने comment है इसके उपर click करके इसको upload कर देंगे तो यहाँ पर restoring theme आजाएगा कुछी देर में यह theme जो है आपके सामने restore हो जाएगे और आपकी website का पूरा structure ही बदल जाएगा यहाँ पर यह अमारी वो नई website है जो अभी हमने बनाई है और इस पर majestic theme हमने जो add डाल दी है देख सकते हैं कितने interesting बनी है हर एक चीज को आप यहाँ से change गर पाओगे इस चीज के लिए बिलकुल भी आपको गबराने की जरुरत है नहीं right so theme हमारी लग चुकी आप customize कैसे करेंगे like यह top पे यह जो logo आ रहा है यह सारे name कैसे अटाएंगे तो इसके लिए layout पे आना है and यहाँ पे आप दीगे आपको related post top पे दीखने को बिलेगा आप चाहे तो इसको on रख सकते हैं चाहे तो disable कर सकते हैं so इनको चाहे तो आप यहाँ से delete भी कर सकते हैं यह totally आप पे depend करता है so इसके लाबा main header दीखे यह main logo है इसको आप यहाँ से अटा सकते हो दीखे majestic upload image from computer select file and यहाँ से कोई भी file आप select करोगे like यह select करता हो मैं and यहाँ पे आपने इसको save कर देंगे right so कुछ इस type से जो है logo आपने यहाँ पे लगा दिया तो यहाँ पे यह जो logo है यह basically change हो चुका होगा देगेगा ध्यान से और यह सारे feature हम यहाँ पे edit कर सकते हैं नीचे भी सारे feature edit हो सकते हैं बस उसके लिए time देके आपको cj सीखनी होगी so यहाँ पे देगे यह सारे जो folder बने हुए इनको मैं यहाँ से हटा देता हूँ इन pages को और यहाँ पे आपन जो है एक अच्छा सा और page add कर देते हैं जिसका नाम अपन रखेंगे यहाँ पे tools right और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ hashtag so उसके बार अगर आप यहाँ पे और कुछ चीज़े डालना चाते हो like software डालना चाते हो तो आप और बना सकते हो and यहाँ पे आप hashtag डाल के उसको save कर सकते हो तो अब देगे इन folder की जगह पे जो name अभी मैंने डाले है वो आ जाएंगे इसी तरीके से आपको footer and सारी चीज़े setup कर लेने है like नीचे भी same setup है social media link आपको डाल देने है और यह सारे segment आप जो है change कर पाऊगे अभी currently मैं आपको यहाँ पे tool डाल के बताता हूँ कि वो सबसे ज़्यादा important चीज़े सबसे पहले बात तो यह कि tool लाने के लिए आपके बास दो option है एक यह कि नीचे description में आपको website का link विलेगा वहाँ से आप directly copy paste करके ले जाएए अनियदा आप जो है chat gpt से भी अपने लिए script तयार करवा सकते हैं so यह जो chat gpt को आपको command देना होगा write a complete responsive code of ifsc code checker tool in html with javascript so कहने को मतलब कुछ history अगर आप chat gpt को command दोगे तो chat gpt आपके लिए script को तयार करके दे देगी अब करवा सकते हो इसमें काफी time आपका लगेगा write लेकिन काफी कुछ आपको सीखने को भी मिलेगा अगर अगर आप इसको quick click करना जाते हो तो आपके लिए जो option है वो यह कि यहां से आप इस website से intel को copy करके ले जाओ सबसे पहले हैं हेच टू बाइनरी कनवर्टर टूल अपन यहां से ले जाते हैं तो देखिए ध्यान से यह हमने यहां से copy कर लिया blogger के अंदर आगे new post पे अपनने click कर दिया and यहां पे अपनने title डाल दिया label के अंदर जो है tools name से label हमने बना लिया and जो permalink का option है उसके अंदर custom permalink पे click करके अपनने जो title है वो यहां पे paste कर दिया and उसके बाद आप देखिए church description का option है इसके अंदर आपको meta tag आपके डाल दे नहीं यह बहुत जरूरी है और अब देखिए title के नीचे यह जो option है इसमें आपको HTML view यह select रखना है so देखिए इस tool की script आपको यहीं पे मिल जाएगी नीचे scroll करने पर इस script को मैं यहां से copy कर लूँगा so script को एक बार यहां से copy करने के बाद मैं इसको यहां पे HTML view में paste कर दूँगा right उसके बाद यह जो last line वाला text है इसको अटाके इसको कर देंगे अपन publish अगर कोई photo आप add करना चाते हो तो आपकोर्स यहां पे कर सकते हो like मैं आपको photo add करके बता देता हूँ यहां पे कोई भी so देखिए ध्यान से यहां पे कुछ photo's मैं ने add किया हुए है उन में से कुछ करके आपको बताता हूँ so यहां पे देखिए यह image gallery यहां पे open हुई इसमें से हमने यह photo select किया and यहां पे लगा दिया एक tool मैं आपको यहां पे और डाल के बताता हूँ currently मैं आपको look बताता हूँ कि आपकी website का look कैसा हो चुका है one tool आने के बाद so अभी हमने यहां पे tool पोस्ट कर दिया है so अभी वाकई में यह चीज जो है देखने लायक हो जाएगी कि कितना structure जो है यहां पे change हो चुका है आपकी website का तो आप देख सकते हैं यहां पे आपको यह tool देखने को मिलेगा view the recent blog यह आपका recent blog है यहां पे advertise रहेगी यह आपका front phase है इनको आप यहां से हटा भी सकते हो इसी तरीके से एक और tool में आपको यहां पे बना के बता देता हो ताकि आप चीजों को easily समझ पाओ यहां पे देखे text to space converter tool में आपको यहां पे बना के बताता हो जिसमें आप text डालेंगे वो space बन जाएगा यहां पे रहेगे title हमने डाल दिया level में आपन tools डाल देंगे permalink के अंदर custom permalink में आके आपको title पेस्ट कर देना है and search description के option में आपको meta tag लगा देने and यहां पे आपको उस tool की coding को paste कर देना है जो कि आपको इस website में मिल जाएगी website का link आपको description में मिल जाएगा so यहां पे एक बार आप अपनी coding को paste कर देंगे उसके बार आप चाहे तो यहां पे कोई photo भी add कर सकते हैं कोई article भी इससे link कर सकते हैं currently मैं यहां पे कोई photo आपको जो है upload करके बता देता हूँ तो देगे browse photo करेंगे और यहां से कोई भी random photo मैंने उठा लिया है currently आपको explain करने के लिए और photo को हमने यहां पे extra large and center करके उपके कर दिया है और add कर दिया है अब इसको कर देते हैं अपन publish so photo हमारा publish हो चुका है post भी publish हो चुका है और website के look में भी काफे difference आच चुका होगा so आप देख सकते हैं यहां पे recent blog में दो चीज़े आ चुकी है text to space converter tool भी add हो चुका है अगर आपको यह template सही ना लगे तो आप दूसरी template भी of course add कर सकते हो उसमें कोई भी doubt नहीं है layout में जाके कुछ changes में आपको अगेन यहां पर बता देता हो like यह दो option भी अगर आप यहां से disable करना चाहो तो आपको कर सकते हो asset disable करके आपको save कर देना है यह भी आप जो है यहां से disable करके save कर दीजेगा right अभी main header हमने change कर दिया main menu आप यहां से edit कर सकते हो home tool software जो भी आपको डालना है यह feature section आपको यहां पर देखने को मिलेगा like आप देखिया है यहां पर मैं आपको explain करता हूँ right यहां पर आपको पूरा जो है structure आपका जो यहां पर है यहां पर आपको explain किया गया है अब देखिये जो widget आपको देखने को मिलेंगे फूटर में सारी चीजे copyright फूटर यह सारा setup आप change कर सकते है easily थोड़ा सा time आपको यहां पर देना होगा and अगर आप सीखते हैं तो बहुत easily यह हो सकता है overall आपने multi-tool website को यहां पर create कर लिया है जिस पर कोई भी आके अपने text को space में convert कर सकता है अपने hx को binary में convert कर सकता है और इसी type से आप multiple tool यहां पर बना सकते हो अब देखिये यहां पर आपको क्या करना है यहां पर आपको अपना text डालना है तो मैं text डालता हूँ एंड उसके बाद इसके speak पर click करता हूँ hello आप देख सकते हैं कि realistic text to space converter tool यहां पर आपके लिए मैंने बना के दे दिया है अब इससे ज़्यादा तो आपको क्या ही दूँ इसके लावे एक और setting में आपको यहां पर बता दू कर देना है इससे आपका जो website का look है वो mobile में एकदम सही से आएगा फिर जाए वो किसी भी type का mobile क्यों ना हो तो दोस्तों आज की इस वीडियो को आपन यही पर wind up करते हैं आयोग के आपको एक basic idea मिल पाया होगा कि कैसे किसी multi-tool website को create करना है and run करना है and बड़े level तक grow करना है अगर वीडियो informative लगा तो वीडियो को like करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों साथ वीडियो को share करिए ताकि हर कोई online hunting करने के बारे में सीख पाए अपनी multi-tool website को बना के साथ ही इसको monetize करवाने के कई तरीके जो है आपको online पता चल जाएंगे thanks for watching friend